एक बार की बात है कि एक जंगल में जंगल का राजा शेर और चुहा रहा करते थे। एक बार जब शेर गहरी नींद में सो रहा था तब एक चुहा बिल से निकल कर शेर के ऊपर उच्छल कूद करने लगा। चूहे के इस तरह हुच्छल कूट करने से शेर की नींद खुल गई और शेर ने चूहे को पकड़ लिया शेर द्वारा चूहे के पकड़े जाने के बाद चूहा बहुत ही ज्यादा डर गया चूहे को दरा देखकर शेर ने कहा कि तुमने मेरी नीन खराब की है अब मैं तुम्हें खाकर अपनी भूख मिटाऊंगा अपने को असहाय देखकर चूहे ने कहा कि है जंगल के राजा मुझे छोटे से प्रानी को खाने से आपकी भूख नहीं मिटेगी आप मुझे मत खाए हे शेर राजा मैं विनती करता हूँ कि आप मुझे छोड़ दो यदि कभी आपके ऊपर कभी कोई मुसीबत आती है तो मैं आपकी मदद कर सकता हूँ ये सुनकर शेर हसने लगा तुम तो बहुत छोटे हो तुम क्या मेरी मदद करोगे तुम्हारे विनती करने पर चलो आज तो मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ लेकिन अगली बार ऐसा करने पर मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा ये कहकर शेर ने चूहे को छोड़ दिया कुछ दिन के बाद जब शेर खाने की तलाश में जंगल में भटक रहा था तो तभी शेर एक शिकारी द्वारा फैलाए गए जाल में फंस गया शेर अपने आपको चुड़ाने के लिए बहुत प्रयास करने लगा लेकिन अपने आप नहीं चुड़ा पाया इसके कुछ देर बाद शेर जोर जोर से दहार मारने लगा शेर की दहार सुनकर चुहा वहां आ गया जैसे ही चुहे ने शेर को जाल में फंसा हुआ देखा चुहा तुरंथी शेर के पास पहुँच गया जब चूहे ने शेर को जाल में फसा देखा तो चूहे ने फटाफट अपने तेज दांतों से जाल को काटना शुरू कर दिया कुछ देर के बाद चूहे ने पूरा जाल काट दिया जाल काटने के बाद शेर आजाद हो गया चूहे की इस मदद से शेर बहुत ही भावुक हो गया शेर ने चूहे को धन्यवाद दिया और दोनों उस दिन के बाद से अच्छे दोस्त बन गए